अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपकी दोस्त ज़ोया आलम और जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर ये आलू रखे हुए हैं, ये उबले हुए आलू है डेढ़ किलो के करीब। तो जैसे कि आप समझ गए होंगे आलू के जो कि सबको पसंद होते हैं वो है parathe. तो आज आपको ये मैं एक, एक बहुत ही यूनिक स्टाइल में aaloo ke parathe बनाना सिखाऊंगी। झटपट बन जाते हैं, बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं और बहुत ही आसानी से ये बन भी जाते हैं, कोई झंझट नहीं है और इन्हें हर कोई बना सकता है। खाने में इतने लजीज है, इतने Tasty है कि हर कोई इनको खाना पसंद करेगा और जैसे आप बनाएंगे झटपट से ही ख़त्म भी हो जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे अब मैं वीडियो को शुरू कर रही हूँ और यहाँ पर मैंने इन आलू को मैश करना शुरू कर दिया है। तो गाइज़ ये थे डेढ़ किलो के करीब आलू और मैंने इनको मैश कर लिया है और बस झटपट से वीडियो बनाकर आपके सामने मैं रेडी कर रही हूँ। अब यहाँ पर जो है सबसे पहले हम इसे मसाले ऐड करेंगे और यहाँ पर डाला है मैंने एक चम्मच लाल मिर्च का, आधा चम्मच डाला है मैंने भुना ज़ीरा पाउडर और डेढ़ चम्मच डालूंगी मैं इसमें नमक। नमक हमेशा आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड करें और मिर्चें भी। यहाँ पर मैंने ये दो दो चुटकी के करीब लिया था हींग और ये लिया है मैंने यहाँ पर गरम मसाला। अब मैं ले रही हूँ अमचूर पाउडर आधा चम्मच, ये भी हम इसमें मिला देंगे। अब यहाँ पर मैंने लिया है ये कटोरा, आप देख रहे हैं भर के हरा धनिए का, बिल्कुल इसे धो के और हमें इसे बारीक काट लेना है। उसके बाद हम इसे जो है अपने आलू के अंदर ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक दरमियानी साइज़ का प्याज लिया है और दो ये मोटे वाली मिर्चें हैं। अब मैं इन्हें चॉप कर लूँगी। तो जी ये मैंने कर लिया है प्याज और हरी मिर्च चॉप और ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर लिया है मैंने ये एक चम्मच के करीब कुटी हुई मिर्चें। यहाँ पर लिया है मैंने एक चम्मच, छोटा चम्मच लहसुन का और यहाँ पर लिया है मैंने ये अदरक, ये भी एक छोटा चम्मच है। अब मैंने यहाँ पर ये सभी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर दी हैं। अब हमें क्या करना है, हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप अगर चाहें तो इसे अपने हाथों से भी मैश कर सक मिला सकते हैं आपस में, लेकिन ये मैं यहाँ पर मिक्स स्पून से कर रही हूँ। इस टाइम पर आप चेक कर लें कि आपके नमक और मिर्च इसमें सही है तो आप उस हिसाब से हस्ब ज़रूरत इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप नमक मिला सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा जो है ये बनकर तैयार हो गया है आलू का भुर्ता और ये बहुत ही ज़्यादा जायकेदार लजीज बना हुआ है इस वक्त भी। और आप अब मैं इसमें आपको आगे बताऊंगी जो कि बहुत ही आसानी से जो चीज़ हम इसमें बनाने में इसे आसान आसान करती है हमारे लिए। तो यहाँ पर जो इसका जो ट्रिक है वो ये है कि इस जो हमने ये आलू का भुर्ता बनाया है, इसके अंदर हमारा जो आटा है ये जाएगा। पहले सबसे अपने हाथों को अच्छे से क्लीन कर ले, वॉश कर ले अच्छे से, और उसके बाद बनाना शुरू कर दें। यहाँ पर मैंने ये एक कटोरी के करीब आटा लिया है और अब मैं इसमें एक कटोरी आटा और डालूँगी। जब आप ये बनाएं तो आप ये ध्यान रखें कि आप इसमें एकदम से आटा ना डालें और थोड़ा-थोड़ा आटा करके डालें, जिससे कि जो आलू का फ्लेवर है वो इसमें ज़्यादा रहना चाहिए। अब हम इसे मिक्स करना शुरू कर देंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इसमें हमें जितनी ज़रूरत होगी उस हिसाब से हम इसमें आटा ऐड करते जाएंगे। आटा एकदम से नहीं डालना है, वरना उसकी वजह से क्या होगा, इनका टेस्ट कम हो जाएगा। और इसीलिए आटा इसमें हमने क्या करा था, आलू के अंदर आटा मिलाया था। थोड़ा-थोड़ा मिक्स करते जाएंगे और जब आपको लगे कि इसकी कंसिस्टेंसी एकदम ऐसी हो गई है स्मूथ, जो जिससे आप पराठा बना सकते हैं आसानी से, वहाँ पर आप इसको स्टॉप कर दीजिएगा। तो गाइज़ यहाँ पर मेरा आटा जो है गूंद कर रेडी हो गया था। अब हमें क्या करना है, इसको कुछ टाइम के लिए ढक कर रख देना है। इसे ज़्यादा देर तक नहीं ढक के रखना है, हद से हद बस पाँच मिनट हम इसे ढक कर रखेंगे। ज़्यादा टाइम इस आटे को नहीं रोकना है, क्योंकि इस आलू में मॉइस्चर होता है जिसकी वजह से ये ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा, पतला हो जाएगा। तो इसलिए सिर्फ पाँच मिनट हम इसको रखेंगे। इसीलिए झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं और बहुत ही आसानी से इन्हें हर कोई बना सकता है और इनका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। जब आप बनाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर मैंने ये लिया है कुकिंग ऑयल। आप जो भी इसमें मतलब घी से भी आप इसे बना सकते हैं, बटर से चाहे बटर से बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुकिंग ऑयल लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक इस तरह से पेड़ा ले लिया है। थोड़ा आटा लेते हुए इसमें आटा थोड़ा ज़्यादा लेना है, क्योंकि ये जो बनते हैं हम इसे जब हम बेलेंगे तो ये बिल्कुल बारीक नहीं बनते हैं और ना ही ज़्यादा मोटे रखने हैं। मतलब इनको ऐसा रखें कि बिल्कुल बारीक भी ना हो, थोड़ा सा मोटा इनको रखना होता है। सूखे आटे में हम इसे लगाकर इस तरह से अब अपनी लोई बना लेंगे। तो दोस्त दोस्तों बेलते हुए हमें इसे थोड़ा सा ये ख्याल रखना है कि हमें इसे प्रेशर के साथ नहीं बेलना है, हल्के हाथों से हम इसको बेलेंगे पराठे को। बीच-बीच में हम इसे सूखा आटा लगाते रहेंगे।
और अब आप देख सकते हैं जो मेरा मेरा पराठा जो है वो बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसे तवे पर डाल देंगे। मैंने यहाँ पर तवा जो है पहले से गर्म करके रखा हुआ है और हमारे जो पराठा है अब हम इस पर डाल डाल देंगे। जब पराठा इस तरह से एक तरफ से हमें सूखा हुआ सा मतलब ब्राउन सा नज़र आने लगे, उस वक्त पर हम इसे पलट देंगे। अब हम इस पर घी लगाएंगे। अच्छे से फैलाते हुए इसे तो कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और फिर दूसरी साइड से भी पलट देंगे। दूसरी साइड भी इस तरह से घी लगाते हुए हम इसे अच्छे से सेकेंगे गोल्डन होने तक। तो देखिए हमारा पराठा जो है वो एकदम कितना बढ़िया और गोल्डन सिका हुआ है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों जी मैंने आटा गूंदा था, इसमें हमारा तीन कटोरी के करीब जो है आटा लगा था और डेढ़ किलो के करीब, डेढ़ के जी के करीब ये आलू थे। तो इसमें लगभग जो है सोलह पराठे बनकर तैयार हुए थे, सोलह सत्रह पराठे बनकर तैयार हुए थे। और मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि आपको इसका अंदाज़ा रहे कि सोलह सत्रह पराठे इसमें बनकर तैयार हो चुके थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा पराठा तैयार हो गया है और आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करके देखेगा, फिर आप जब इसे खाएंगे तो आपको दूसरा बनाने का मन ही नहीं करेगा। इसी तरह से मैं यहाँ पर अपने बाकी के पराठे भी रेडी कर लेती हूँ। तो दोस्तों ये parathe बहुत ही ज़्यादा Tasty होते हैं। आप इसे हरी चटनी के साथ में या फिर लाल चटनी के साथ में खा सकते हैं और साथ में अगर दही ले लेंगे तो और भी इसके जायका ज़्यादा दो गुना हो जाएगा। तो आप इसे चटनी के साथ और दही के साथ ट्राई कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं parathe बनकर तैयार हो गए हैं और मैंने खाने के लिए एकदम तैयार हूँ। गाइस इतने सॉफ्ट होते हैं कि सच बताओ जिनके मुंह में दांत भी नहीं होंगे ना वो भी इनको आसानी से खा लेंगे। इतने सॉफ्ट होते हैं, मैं आपको इस तोड़ कर दिखा रही हूँ। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा मुलायम और बहुत ही ज़्यादा Tasty होते हैं। आप इन्हें बनाइए और अपने परिवार को खिलाइए और ये बहुत ही ज़्यादा लजीज हैं।
देखिए इस तरह से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो गाइज़ ये था मेरा आपके लिए आज का वीडियो। I hope कि आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी recipi पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बने रहिएगा अपनी दोस्त ज़ोया आलम के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।